हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अपडेट है, उस पर बात करेंगे। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान फ्लाइट को लेकर अपडेट है। इसके अलावा इंडिया में नार्मल फ्लाइट को लेकर अपडेट है, साथ में इंडिया में टूरिस्ट वीज़ा को लेकर कुछ अपडेट है, उस पर बात करूंगा दोस्तों। लेकिन आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। तो पहली और बड़ी अपडेट दोस्तों इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान फ्लाइट को लेकर है। तो करीब दस साल के बाद ऑस्ट्रेलिया की QANTAS AIRLINES भारत में डायरेक्ट फ्लाइट शुरू करने जा रही है। ये फ्लाइट दिल्ली और सिडनी के दरमियान शुरू होगी 6 दिसंबर से और ये फ्लाइट डायरेक्ट होगी। तो 10 साल के बाद भारत में डायरेक्ट फ्लाइट शुरू करने जा रही है ऑस्ट्रेलिया की QANTAS AIRLINES. इसकी जानकारी खुद QANTAS AIRLINES के सीईओ एलन जॉयसी ने दी है। जब ये घोषणा की गई तो उस समय एलन जॉयसी के साथ में ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि भारत के साथ हमारे संबंध काफ़ी गहरे हैं और काफ़ी हित जुड़े हुए हैं और ये जो घोषणा की गई है डायरेक्ट फ्लाइट को लेकर, ये भारतीयों को बहुत फायदा पहुंचाएगी। तो 10 साल के बाद QANTAS AIRLINES भारत में पुनः फ्लाइट शुरू करने जा रही है दिल्ली और सिडनी के दरमियान, वो भी ये फ्लाइट डायरेक्ट होगी। अभी तक जो फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं वो via Colombo, via Hong Kong, via Dubai और वाया दोहा से फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं, यानी वाया होकर फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं। लेकिन अब 6 दिसंबर से QANTAS AIRLINES अपनी फ्लाइटें डायरेक्ट ऑपरेट करेगी दिल्ली और सिडनी के दरमियान। लॉकडाउन से पहले एयर इंडिया नियमित तौर पर फ्लाइटें ऑपरेट करती थी, वो भी डायरेक्ट फ्लाइट ऑपरेट करती थी, हफ्ते में सातों दिन फ्लाइटें ऑपरेट हो रही थी। और अब QANTAS AIRLINES 6 दिसंबर से डायरेक्ट फ्लाइट ऑपरेट करने जा रही है दिल्ली और सिडनी के दरमियान। शुरुआत में सीमित फ्लाइटें ऑपरेट होंगी, कम फ्लाइटें ऑपरेट होंगी, लेकिन साल के आखिर में QANTAS AIRLINES ने जानकारी दी है कि वो नियमित तौर पर फ्लाइटें ऑपरेट करेगा और पर डे फ्लाइटें ऑपरेट करेगा डायरेक्ट। इसके अलावा दोस्तों 1 नवंबर से साउथ वेल्स गवर्नमेंट ने ऑस्ट्रेलिया की घोषणा की है कि वो क्वारंटीन फ्री ट्रेवल करने जा रहे हैं, यानी बिना क्वारंटीन के लोग ट्रेवल करेंगे, किसी तरह का क्वारंटीन भी नहीं रहना होगा। और अब ये घोषणा QANTAS AIRLINES की कि दिल्ली और सिडनी के दरमियान छह दिसंबर से वो डायरेक्ट फ्लाइट शुरू करने जा रही है। तो बहुत अच्छी खबर है दोस्तों उन लोगों के लिए जो लोग ट्रेवल करना चाहते हैं दिल्ली से सिडनी के लिए या सिडनी से दिल्ली के लिए। तो अब 6 दिसंबर से उनके लिए QANTAS AIRLINES की डायरेक्ट फ्लाइट अवेलेबल होगी। करीब 10 साल के बाद QANTAS AIRLINES भारत में पुनः वापस आने जा रही है। अगली अपडेट दोस्तों भारत में नॉर्मल फ्लाइटों के हवाले से है। तो अभी इंडिया में नॉर्मल फ्लाइटों पर पाबंदी लगी हुई है 31 अक्टूबर तक। जो भी फ्लाइटें चल रही हैं वो एयर बबल एग्रीमेंट के तहत चल रही हैं, इसके अलावा वंदे भारत मिशन के तहत चल रही हैं और dgca के स्पेशल अप्रूवल के तहत फ्लाइटें चल रही हैं। बाकी फ्लाइटों पर पाबंदी लगी हुई है, यानी नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटें बंद चल रही हैं इकतीस अक्टूबर तक। ऐसी उम्मीद की जा रही थी कि इकतीस अक्टूबर के बाद फ्लाइटें शुरू हो सकती है, नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों से पाबंदी हट सकती है, लेकिन अब उन उम्मीदों को तगड़ा झटका लगा है क्योंकि भारत के एविएशन सेक्रेटरी राजीव बंसल ने साफ कर दिया है कि नॉर्मल फ्लाइटें शुरू होने की संभावना अभी बिल्कुल भी नहीं है। उन्होंने कहा है कि अभी डिमांड भी बहुत कम है और अलग अलग देशों में अलग अलग तरह के प्रतिबंध भी लगे हुए हैं, कहीं वीज़ा रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ है, कहीं फ्लाइट को लेकर पाबंदी लगी हुई है, इसलिए अभी नॉर्मल फ्लाइटें नहीं खोली जा सकती। उन्होंने कहा जो एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें चल रही हैं, इसके अलावा जो वंदे भारत मिशन के तहत फ्लाइटें चल रही हैं, वो फ्लाइटें काफ़ी हैं। यानी अभी उन्होंने कहा है कि मांग भी कम है, अलग अलग देशों में पाबंदी भी लगी हुई है, इसलिए नॉर्मल फ्लाइटें इंडिया अभी नहीं खोलेगा और जो फ्लाइटें चल रही हैं वंदे भारत मिशन के तहत या एयर बबल एग्रीमेंट के तहत, वही फ्लाइटें चलती रहेंगी। हाँ, जहाँ डिमांड ज़्यादा होगी, जिन देशों के साथ में मांग ज़्यादा होगी, वहाँ के लिए फ्लाइटें बढ़ाई जाएंगी, लेकिन नॉर्मल फ्लाइटें अभी शुरू होने की संभावना कम है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अगर मांग पहले जैसी होती है, लॉकडाउन से पहले जितनी डिमांड थी फ्लाइट को लेकर, अगर उसी हिसाब से मांग होती है तो फिर नॉर्मल फ्लाइट्सों फ्लाइट से पाबंदी हटाई जाएगी। इसका मतलब साफ है कि नॉर्मल फ्लाइटों से पाबंदी अभी सरकार हटाने वाली नहीं है। वंदे भारत मिशन के तहत जो फ्लाइटें चल रही हैं, एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें जो चल रही हैं, वही फ्लाइटें चलती रहेंगी। इसके अलावा नॉर्मल फ्लाइट शुरू होने की संभावना अगले महीने में भी बहुत कम है, ये साफ कर दिया है एविएशन सेक्रेटरी राजीव बंसल ने। तो आप लोग अभी भी जेब ज़्यादा ढीली करेंगे, ज़्यादा पैसे खर्च करेंगे ट्रेवल करने के लिए, क्योंकि नॉर्मल फ्लाइटों पर जब तक प्रतिबंध रहेगा फ्लाइट की टिकट भी बहुत महंगी रहेंगी। तो ये गवर्नमेंट की तरफ से साफ कर दिया गया है कि अभी नॉर्मल फ्लाइटों पर पाबंदी हटने वाली नहीं है। अगली अपडेट भी दोस्तों इंडिया को लेकर ही है। तो 15 अक्टूबर से ही इंडिया में टूरिस्ट वीजा इशू हो रहा है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से अपडेट दी गई है कि जो भी फॉरेनर्स इंडिया में टूरिस्ट वीजा पर आना चाहते हैं वो फ्लाइट से आ सकते हैं या फिर समुद्री रास्ते से आ सकते हैं। ज़मीनी रास्ते से फॉरेनर्स को इंडिया में एंट्री नहीं दी जाएगी, यानी फॉरेनर्स जो भी इंडिया में आना चाहते हैं वो फ्लाइट से या फिर समुद्री रास्ते से आ सकते हैं, ज़मीनी रास्ते से उनको किसी भी तरह से एंट्री नहीं दी जाएगी। अगर दोस्तों इंडिया और सऊदी फ्लाइट को लेकर बात करें तो इंडिया और सऊदी फ्लाइट को लेकर अभी तक कोई नई अपडेट नहीं है। अगर आप इंडिया से सऊदी जाना ही चाहते हैं तो वाया दुबई होकर या फिर वाया नेपाल होकर सऊदी अरब जा सकते हैं। बाकी अगर आप सऊदी अरब से ही वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर छुट्टी पर आए हुए हैं तो आप डायरेक्ट सऊदी अरब जा सकते हैं, या फिर आप एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं या फिर हेल्थ सेक्टर से जुड़े हुए हैं या फिर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में आप जुड़े हुए हैं तो फिर आप डायरेक्ट जा सकते हैं। बाकी लोग वाया दुबई होकर या वाया नेपाल होकर सऊदी अरब जा सकते हैं। इस पर दोस्तों अभी तक कोई नई अपडेट नहीं आई है उन लोगों के लिए जो लोग इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं। आगे दोस्तों इस पर कोई अपडेट होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।